जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 18 दिसंबर और 19 दिसंबर 2022 के कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए इन दो दिनों में किस तरह के परिवर्तन होने वाले हैं, इन दो दिनों में कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, किन ग्रहों की युति होगी, किस तरह के योग बनेंगे, नक्षत्र क्या होंगे और उन सभी का प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से आपके जीवन में होने वाले हर एक बदलाव के बारे में। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। जो 18 दिसंबर का दिन है, ये कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि है और इस दिन हस्त नक्षत्र रहेगा जो कि सुबह दस बजकर अट्ठारह मिनट तक है। उसके बाद चित्रा नक्षत्र लग जाएगा। हस्त नक्षत्र के स्वामी सूर्यदेव होते हैं और चित्रा नक्षत्र के विश्वकर्मा। शोभन नाम का योग बना हुआ है। बृहस्पति इसके स्वामी हैं। चंद्रमा कन्या राशि में रहेंगे पूरा दिन रात्रि तक। सूर्य धनु राशि में है मूल नक्षत्र में और इस दिन दो बहुत ही उत्तम योग बने हैं। सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा जो पूरा दिन रहेगा और अमृत सिद्धि योग भी बनेगा। अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बजकर अड़तीस मिनट तक। अब 19 दिसंबर का दिन, तो ये कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है जिसको सफला एकादशी कहते हैं। चित्रा नक्षत्र है सुबह साढ़े दस बजे तक, उसके बाद स्वाति नक्षत्र है। अतिगण नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा राशि बदलकर तुला राशि में आ चुके हैं केतु के साथ और सूर्य धनु राशि मूल नक्षत्र में। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट से दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट तक। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति और इसी के आधार पर जानेंगे ये जो दो दिन है ये आपके लिए किस तरह से निर्मित होंगे, किस तरह से आपकी दिनचर्या में बदलाव लाएंगे। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा इन दो दिनों में कन्या राशि और तुला राशि में विराजित होंगे। तो चलिए पहले हम बात कर लेते हैं अब 18 दिसंबर के बारे में कि 18 दिसंबर का जो दिन है वो आपके लिए कैसा रहेगा। तो देखिए, आज कुंभ राशि के लोगों के मन में कुछ ऐसे काम करने के मूड में आप रहेंगे जो आपको रोमांचित करते हैं, जो आपको बड़ा एक प्रेरणा देने वाले होते हैं, एनर्जी देने वाले होते हैं। आप चाहे जो करें, लेकिन बस इतना याद रखना है कि जीवन में जिस तरह के भी परिवर्तन आते हैं तो परिवर्तन जो है वो आपके जीवन बदलने वाले अनुभव भी हो सकते हैं। हर एक परिवर्तन को स्वीकार करें, समय के साथ अपनी चीज़ों को बदलते रहें।
अब चंद्रमा की जो स्थिति है वो आपके लिए बड़े अच्छे समय का निर्माण कर रही है। आपको, आपके लिए कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जैसे आप अपने खोल से बाहर निकलकर कुछ जोखिम लेने के लिए प्रोत्साहित हैं। यानी जिस दायरे में आप थे उस दायरे से बाहर निकलेंगे, कुछ नया करने के लिए आप ट्राई करेंगे जिससे आपका फ्यूचर सिक्योर हो सके। कुछ नई चीज़ों को आप देखेंगे जो आपके लिए बिल्कुल अनछुई हैं। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं उनको अपने जीवन में शामिल ज़रूर करें। ये आपके कार्यक्षेत्र में, आपके जीवन के कई क्षेत्रों में बहुत महत्वपूर्ण चीज़ हो सकती है। तो अपनी सुविधा से बाहर निकलें, जोखिम लें और वो उन चीज़ों को अपने लिए अच्छे अवसरों में बदल दें। आज काफ़ी पॉजिटिव रहेंगे आप, सकारात्मक ऊर्जा आपकी तरफ चारों तरफ रहेगी और दिन भी आपके लिए भाग्यशाली ये दिखाई दे रहा है, जो 18 दिसंबर का दिन है। स्वास्थ्य के लिहाज से दिन अच्छा है, स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा। जिन लोगों ने किसी से उधार लिया हुआ है आज वो अपना उधार भी चुका सकते हैं, उसके लिए भी स्थिति अच्छी बनी हुई है। आपका स्वभाव बहुत अच्छा होगा, मजाकिया स्वभाव होगा, जो सामाजिक मेलजोल की जगहों पर आपकी लोकप्रियता में इजाफा करेगा। तो सामाजिक तौर पर भी ये दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। चंद्रमा की स्थिति बहुत उत्तम बनी हुई है आपके लिए। अगर यहाँ प्रेम जीवन की बात करें तो अगर प्रिय की नाराजगी आपके सामने है तो आप उनसे अपने प्रेम को जाहिर कर सकते हैं और नाराजगी को दूर कर सकते हैं। आज आप अपने भाई बहनों के साथ घर पर कोई मूवी, मैच वगैरह ऐसी चीज़ें देख सकते हैं जो एंटरटेनमेंट का कार्य करेंगी और आपसी बॉन्डिंग को भी बढ़ाएंगी। आप लोगों के बीच में प्रेम बढ़ेगा। जीवन साथी के साथ स्थितियां ठीक ठाक रहेंगी, रोजाना की ज़रूरतों को पूरा कर पाएंगे और काम शाम के वक्त ज़्यादा रह सकता है। वैसे तो ये रविवार का दिन है, लेकिन फिर भी शाम के वक्त हो सकता है आप किसी काम की वजह से ज़्यादा बिजी रहें और घर परिवार पर ज़्यादा ध्यान ना दे पाएँ। लेकिन क्योंकि एनर्जी इस दिन बरकरार है और पारिवारिक स्थितियां भी आज के दिन बहुत अच्छी बनी हुई हैं, तो आपकी जो नई सोच है या आपकी जो नया करने की सोच है वो आपके लिए बहुत सी चीज़ों में बदलाव लेकर आएगी। इस चीज़ के लिए आपके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। आप दोपहर के समय जीवन साथी के साथ कुछ अच्छी जगह पर जा सकते हैं, कुछ नई जगह, आपको नए स्थलों पर आनंद ले सकते हैं। संतान की तरफ से भी कुछ सुख सम, सुखद समाचार आपको मिलता हुआ दिखाई देगा। तो कुल मिलाकर ये जो समय है ये काफ़ी अच्छा है। अगर आप नवी न्यू जॉब के लिए अप्लाई करने वाले हैं तो उसके लिए समय बहुत अच्छा है। आगे आने वाला समय यानी जो 19 दिसंबर का दिन है उस दिन आप ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि उस दिन दिन बहुत अच्छा है। तो चलिए 19 दिसंबर की ही बात कर लेते हैं पहले। 19 दिसंबर ये जो दिन है ये एकादशी का दिन है।
और ये एकादशी सफला एकादशी के नाम से जानी जाती है। सफला एकादशी यानी सभी कार्यों को सफल करने वाली। भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा से इस दिन आपको सभी प्रकार के भौतिक सुखों की प्राप्ति होती है। और इस व्रत को करने से या इस दिन पूजा पाठ करने से कारोबार में लाभ मिलता है, संतान की प्राप्ति होती है, इच्छाओं की प्राप्ति होती है। यानी आप जो प्राप्त करना चाहते हैं वो सभी चीज़ें सफल होती हैं। इतना उत्तम ये दिन होता है। इस दिन आप एक कार्य ज़रूर करें, भगवान विष्णु की आराधना करें और हो सके तो विष्णु सहस्त्रनाम या फिर कनक धारा स्तोत्र, इन दोनों में से किसी एक चीज़ का पाठ कर सकते हैं। और भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी को दूध से बनी हुई चीज़ का भोग भी आप लगाएं। योग बहुत अच्छे हैं इस दिन और काफ़ी अच्छा ये समय आपके लिए रहेगा। जहाँ तक राशिफल की बात है तो आज कुछ अनुभवी लोग आपको किसी तरह की राय दे सकते हैं, किसी तरह का सलाह मशवरा कर सकते हैं, तो उनकी बातों को ध्यान से सुनें। इनकम के साधनों में बढ़ोतरी होती दिख रही है, आर्थिक सुख समृद्धि बनी रहेगी, जीवन साथी के साथ अच्छा समय बीतेगा और वैवाहिक जीवन आपका काफ़ी लाजवाब रहेगा। सामाजिक तौर पर जो सक्रिय रहते हैं आज उनकी छवि बेहतर रहेगी समाज में। आप अपनी मेहनत के बल पर अपने लिए नाम और शोहरत कमाने में सफल, सफलता हासिल करेंगे। साथ में माँ दुर्गा को आप लाल चुनरी अगर इस दिन चढ़ाएंगे पूजा करते समय तो आपकी आर्थिक स्थिति भी बहुत मजबूत रहेगी। प्रेम संबंधों के लिए अच्छा दिन है। पार्टनर के साथ आप आ, मिलकर कुछ नए प्रपोजल ले सकते हैं और जो लोग अविवाहित हैं उनके लिए सगाई की डेट फाइनल हो सकती है या फिर आज कुछ लोगों की सगाई भी हो सकती है। अगर आप अपने प्रेम को विवाह जीवन में परिवर्तित करना चाहते हैं तो अपने पेरेंट्स से आप ज़रूर बात कर सकते हैं। आज का दिन उसके लिए अच्छा है। बाकी आपका बहन, आपका कोई करीबी दोस्त आपके रिश्ते करने में आपकी सहायता करवा सकता है। तो कुल मिलाकर दोनों दिन आपके लिए बहुत ही उत्तम है। इन दो दिनों को अच्छे से एंजॉय करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुँच सके।